हेलो एवरिवन मैं हूँ डॉक्टर सुमन अगरवाल मैं एक बोध सर्टिफाइड डिमेटोलोजिस्ट हूँ और आज मैं सबसे कॉमन स्किन केर क्वेशन को आंसर करने वाली हूँ मेरे पेशन्स अकसर एक बर मुझसे हैं और पेशन्स के साथ जो आते हैं वो भी एक वेशन करते हैं तो आए हम अपने पेशन्स से ही जानते हैं कि यह क्या question है बताइये से ब्लू होता है अमन, ब्लू लाइट क्या होता है? एज रिलेटेड चेंज जैसे के एज स्पोर्ट, संस्पोर्ट कर सकती है और इवन कैंसर को ज्यादा कॉमनली इन केसे में देखा गया है तो इसलिए आपकी संस्क्रीन में ब्लू लाइट प्रोटेक्शन भी होना चाहिए जो इंडिया की फर्स्ट इंडोर और आउट्डोर संस्क्रीन है तो यह यूवी लाइट के साथ ब्लू लाइट से भी प्रोटेक्शन करती है यह स्वेट रेजिस्टेंट है वाटर रेजिस्टेंट है ब्रॉट स्पेक्ट्रम है यह आपको SPF 50 प्रोवाइट करता है इसकी पीए रेटिंग भी 3 प्लस है तो यह सभी फीचर्स जो है इसको एक आइडियल संस्क्रीन बनाते है और इसलिए यह मेरी फेवरेट संस्क्री खुद भी से उसकरती हूं और अपने पेशिंट को अपने ख्लाइन्स को सजेस्ट करती हूं कि यह संस्क्रीन आप यूजब करीए इसके साथ यह जानना बहुत ज़रूरी है कि संस्क्रीन को लगाने का सही तरीका क्या है तो आपको दो फिंगर यूनिट्स लेने हैं मतलब आप sunscreen को पूरी finger पे लीजिए, नीचे से लेके उपर तक, उसके बाद आप उसको sunscreen को पूरे face पे हलका सा लगा लीजिए, dot dot करके, और उसके बाद finger से lightly उसको पूरे face पे और neck पे spread करें, आपको sunscreen को rub नहीं करना है, घिसना नहीं है, और हाथ पे लेके, दोनों हाथों पे muscle के रगड के नहीं लगाना है, sunscreen apply करने के बाद, एक बार शायद आपको white cast दिखे, जो 2 minute में set हो जाता है, और कोई white cast नहीं रहता है, especially इस sunscreen में, तो आप इस तरह से sunscreen लगाईए, और हमेशा sunscreen लगाईए, चाहे आप indoor रह रहे हों, चाहे आप बाहर जा रहे हों, दिन के टाइम sunscreen लगाई रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यूवीडू, blue light एक long lasting sunscreen है, इसलिए अगर आप इसको एक बार लगा लेते हैं, और अच्छे से लगा लेते हैं, तो आपको repeat करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है,